Hello traders, welcome to my channel price action matter. And दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं तीन स्टॉक के बारे में, जहाँ पे एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जिनमें से दो स्टॉक आपको लार्ज कैप कंपनी के स्टॉक्स हैं एंड वहाँ पे आपकी नज़र होनी चाहिए। एंड स्पेशली हम लोग रिलायंस को कवर करेंगे। रिलायंस में एक अच्छी मीटिंग होती हुई दिख रही है एंड आगे यहाँ पे कंपनी ने बोनस भी अनाउंस किया है, तो उसको भी देखेंगे कि चार्ट पे कैसा है, कि आप वहाँ पे एंट्री ले सकते हो कि नहीं। तो सारी चीज़ें देखेंगे, लास्ट तक जरूर देखिएगा। एंड आप में से जो नया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड आज मेरा वीडियो थोड़ा लेट हो गया आ, क्योंकि मैं बाहर था एंड अभी फ़िलहाल हम लोग आ चुके हैं। एंड अभी देखिए आप यहाँ पे सबसे पहले मैं निफ्टी को जल्दी जल्दी आपको बता देता हूँ। देखिए निफ्टी में आपको ये लेवल दिया गया था एंड कहीं ना कहीं अब इसके ऊपर निफ्टी सस्टेन कर रहा है। एंड uh, उसके बाद में अगर आप देखोगे कि जिस तरीके से रिलायंस और जो लार्ज कैप के स्टॉक है मीन्स निफ्टी आईटी, अगर ये लीड कर गए, अगर रिलायंस भी कल अगर अच्छा पॉजिटिव न्यूज़ की वजह से एक अच्छा रैली देता है तो डेफिनेटली सी बात है आपको यहाँ पे एक निफ्टी में एक तेज़ी दिखाई देगी, ठीक है, एंड नए हाई लगते हुए दिखाई देंगे, तो ये एक पॉजिटिव चीज़ है। एंड let's say कि कल रिलायंस का प्राइस कैसे रिएक्ट uh, करता है, क्योंकि आज जब एजीएम मीटिंग हुई तो उसके बाद में रिलायंस का शेयर गिरा भी है ऊपर से। तो क्योंकि देखिए जब भी कोई न्यूज़ आती कुछ भी होता तो एक उसमें मैनिपुलेशन भी होता है ताकि वहाँ से डिटेल निकले एंड फिर वहाँ से प्राइस को दोबारा उठाया जाता है, तो इस तरीके की भी चीज़ें होती हैं। एंड आप देखोगे कि निफ्टी किस तरीके से ऊपर जा रहा है, यहाँ पे दो दिन कंसोलिडेट किया एंड फाइनली अपसाइड में ब्रेक किया है, that is good. And let's see कि ये मोमेंटम कहाँ तक कंटिन्यू रहता है, ठीक है। एंड uh, अभी हम लोग यहाँ पे दोस्तों बात कर लेते हैं अपने स्टॉक्स की। तो देखिए सबसे पहले आपको मैंने जो राम रतन वायर दिया हुआ था, आज आप देखोगे सिंगल डे में साढ़े आठ परसेंट दोस्तों स्टॉक ऊपर है। तो ये हम लोगों ने देखिए इस तरीके के स्टॉक जो होते हैं ये यहाँ पे आपको इन्फॉर्म किया गया था इस कैंडल पे, उससे पहले मैंने यहाँ पे भी आप लोगों को बताया था। एंड uh, फिर आप देखोगे ये जो इस ट्रेंड लाइन के पास में था तो वो भी मैंने बताया था, तो हम लोग इसको यहाँ से कैच करते आ रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पे काफ़ी अच्छे मूव आ चुके हैं, एक डिसेंट यहाँ से प्रॉफिट्स भी हो रहे हैं, ठीक है, तेईस परसेंट कम नहीं होता दोस्तों। तो इस तरीके से अगर आप भी स्टॉक मिस नहीं करना चाहते हैं तो ज़रूर देखा करिए, और मैं चाहता भी हूँ कि आप लोग भी खुद से सीखें, इसीलिए देखिए सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग डिस्कस भी करते रहते हैं। एंड अभी अपने स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक के बारे में देख लेते हैं, थोड़ा वीडियो जल्दी में मैं बना रहा हूँ तो उतना डिटेल में एनालिसिस नहीं होगा, ये इन सारे स्टॉक को बाद में हम लोग देखेंगे। मीन्स अभी सेपरेट वीडियो मेरा आएगा बजाज फिनसर्व के ऊपर, क्योंकि बट फिर भी मैं जल्दी जल्दी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे मंथली टाइम फ्रेम में बहुत ही सुंदर यहाँ पे एक ब्रेकआउट काइंड ऑफ पैटर्न दिखाई दे रहा है। अगर इस तरीके से आप एक ट्रेंड लाइन खींचो तो आपको क्लियर वे में दिखेगा किस तरीके से स्टॉक में एक जो है बाइंग प्रेशर बनता जा रहा है। एंड यहाँ से फाइनली ये ब्रेक हुआ है, that means कि एक अच्छा अपवर्ड मूवमेंट आएगा। आरएसआई भी सिक्सटी के अराउंड निकला है, आप देखोगे दो हज़ार बाईस के बाद से ये आर एस आई सिक्सटी के ऊपर नहीं निकला है। तो अगर ये निकल के सस्टेन हो गया तो आपको बजाज फिनसर्व में अच्छी रैली मिलेगी, कम से कम नहीं तो मेरे हिसाब से छब्बीस सौ तक ये जाना चाहिए, चौ पच्चीस सौ तक ऑलमोस्ट। अगर परसेंटेज वाइज कर बात करें तो तीस परसेंट यहाँ से अड़तीस चालीस परसेंट के मूव आ सकते हैं। एक बहुत ही बढ़िया जगह है। तो पहला तो स्टॉक आपके लिए ये हो गया स्टडी करने वाला। अब रिलायंस को देख लेते हैं कि क्या रिलायंस में स्टडी हम मतलब रिलायंस में क्या हमें करना चाहिए। तो अभी देखो मंथली में तो काफ़ी बुलिश ही है रिलायंस का स्टॉक एंड उसके बाद में अभी जो न्यूज़ आ रही है उसको लेके भी काफ़ी पॉजिटिविटी बनी हुई है। एंड आज एजीएम मीटिंग था इनका, तो उसमें भी अच्छा यहाँ पे बोनस का एक वो दिया गया है। काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स को बोनस की एक बोनस के लिए वो वेट करते हैं, ठीक है। एक पॉजिटिव न्यूज़ होती है दोस्तों, बोनस वन इस टू वन का है, मीन्स रिलायंस का जो शेयर है तीन हज़ार का है तो वो वन इस टू वन मतलब कि पंद्रह सौ का हो जाएगा एंड आपके जो भी शेयर्स होंगे वो डबल हो जाएंगे। तो अभी इसका क्या रिकॉर्ड डेट है वो आप लोग चेक कर लेना, मैंने अभी इसके बारे में देखा नहीं है। तो अभी देखो आप इस तरीके से यहाँ पे आ, मेरे हिसाब से कि यहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हम लोग ले सकते हैं, क्योंकि अभी स्टॉक बहुत ज़्यादा दूर निकला नहीं है अपने ई एम ए से, मतलब टू हंड्रेड ई एम ए से आप देखोगे तो जैसे ये वाले लेवल ब्रेक होते हैं थ्री जीरो सिक्स सिक्स, आप एक एंट्री प्लान कर सकते हो। एंड अगर इसको हम लोग वन आवर में भी देखें तो देखोगे ज़्यादा निकला नहीं है, इवन आज ही मूव आया है एंड यहाँ से ये निकला है एक, अब, अब आप देख सकते हो कि किस तरीके से यहाँ पे प्राइस एक्शन है, तो आप यहाँ पे ले सकते हैं। एंड उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एक अच्छे मूव आते हुए हमें ज़रूर दिखाई देंगे। एंड तो ये मीन्स मेरा ये वीडियो बनाने का पर्पस यही था कि आप लोग जैसे रिलायंस में बहुत से लोग होंगे ना कि ख़रीदे ना खरीदे, तो मेरे हिसाब से तो ठीक है, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज से उतना दूर नहीं निकला है, एक अच्छी जगह है, अभी आर एस आई भी सही है। तो अगर ये ब्रेकआउट होता है तो एटलीस्ट एटलीस्ट आपको यहाँ तक तो ये नए हाई लगाता हुआ तो दिख ही सकता है। अब बाकी दोस्तों इस न्यूज़ को मार्केट किस तरीके से बिहेव करता है, ठीक है, तो वो भी देखने वाली बात है। हो सकता है ये हाई भी टूट जाए तो यहाँ से चार पाँच परसेंट के एक मूव आ सकते हैं, पर मुझे लगता है शायद फोर टू फाइव परसेंट बहुत है। एंड लेट्स सी कि मार्केट क्या करता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से अगर ये बढ़ेगा इतना तो निफ्टी भी ऊपर जाएगा, तो क्योंकि निफ्टी में भी एक ज़्यादा अपसाइड दिख नहीं रहा है, तो that is why I am telling this. And अभी लास्ट जो हमारा स्टॉक है वो यूबीएल का है। एंड देखिए यूबीएल में भी एक अच्छी स्विंग ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। देखिए ये जो भी स्टॉक मैंने बताए हैं इसमें आप स्विंग ट्रेड भी ले सकते हो और इंट्राडे भी, ठीक है। एंड इंट्राडे का अगर सिस्टम नहीं समझ में आता है तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हो, उसको भी मैं आपको बताऊंगा। एंड uh, अभी फ़िलहाल हम लोग स्विंग ट्रेडिंग में ज़्यादा फोकस करते हैं। देखो अब यहाँ पे क्या है, प्राइस ऊपर गया है, एक रेंज बना दिया है। एंड अगर अब ये ब्रेकआउट आता है टू ज़ीरो फाइव सिक्स के ऊपर तो ये स्टॉक भी अगेन यूनाइटेड बेवरेज ये भी पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो इसको भी आप प्ले कर सकते हो, एक अच्छी जगह आपको मिल रहा है। एंड इसी से पहले मैंने आपको एक रेडिको खैतान भी दिया था, उसको भी एक बार देखेंगे हम, उसका चार्ट में क्या दिख रहा है, क्योंकि दोस्तों ये सारे एक ही उसके हैं, तो इसलिए जब भी मूव आएगा तो अच्छा आएगा। अब देखो रेडिको खैतान अब फिलहाल आप देखोगे कि ये एक इसका एक इंपॉर्टेंट लेवल था एंड यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अभी इन स्टॉक्स में एक करेक्शन है हल्का सा, क्योंकि ये नीचे तो आया ही है एंड उसके बाद में फिर ये अगेन ऊपर जा सकते हैं, हाईली चांसेस है यहाँ पे। काफ़ी लंबे टाइम से ये स्टॉक्स में भी तेज़ी नहीं है, बट कुछ समय पहले आप देखो अल्कोहल वाले स्टॉक्स बहुत तेज़ चल रहे थे। तो ये सारे पॉइंट हो गए, ठीक है। एंड निफ्टी आईटी में ज़रूर ध्यान रखना, wipro आप देखोगे कि किस तरीके से wipro धीरे धीरे कंटिन्यूसली ऊपर बढ़ रहा है अभी। हालांकि आज की जो कैंडल थी थोड़ी सी आ, एक सेलिंग यहाँ से आई है लास्ट में, बट स्टिल दोस्तों ये अभी एक ट्रेंड इसका पॉजिटिव है, तो छोटे मोटे पुल बैक आते रहेंगे तो उससे डरने की ज़रूरत नहीं है। एंड देखिए बिरला सॉफ्ट आपको दिया गया था इस पर्टिकुलर कैंडल पे एंड उसके बाद आप देखोगे कि किस तरीके से ये तेरह परसेंट के रिटर्न दे रहा है, डेली के डेली ग्रीन कैंडल बना रहा है एंड अब आर एस आई सिक्सटी के ऊपर भी आ गया है। तो ये मतलब सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को डिस्कस करी, कैसा लगा आपको वीडियो बताइएगा ज़रूर, कुछ सीखने को मिलता है तो बताइएगा, क्या इंप्रूवमेंट हम लोग कर सकते हैं उसको भी आप मुझे ज़रूर शेयर करिए। एंड uh, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, take care.